इस कार्यक्रम के प्रसारण पुण्यार्जक हैं श्री आर पी जैन, श्रीमती ममता जैन, श्री प्रशांत जैन, श्रीमती दिव्या जैन, पुत्र भरत जैन, श्रीमती सौम्या एवं पारस जैन।
गुरु कौन होते हैं? हम कैसे पहचान करें ये गुरु है कि नहीं? क्या कोई रास्ता है गुरु को पहचानने का? बहुत सारे लोग हैं इस दुनिया में, बहुत सारे लोग क्लेम भी करते हैं, नहीं करते, हम इस प्रकार से हैं, हम इस प्रकार से हैं। किसे हम सही माने, किसे हम सही नहीं माने। बड़ी विडंबना रहती है आप सबके सामने। ओरिजिनल के साथ साथ डुप्लीकेट माल भी, भी संसार में बहुत ज़्यादा बिकता है। हाँ, डुप्लीकेट ज़्यादा बिकता है, सस्ता रहता है, दिखता वैसे ही है बाहर से। हम कैसे समझे ये ओरिजिनल है कि डुप्लीकेट है? सोने की पहचान कैसे होती है? कसौटी के पत्थर से, सोने के रंग से, इसकी मृदुता से, हम्म? उसकी क्वालिटी से, उसके घर्षण से, उसके ताप से। ऐसे ही हर ओरिजिनल व्यक्ति, हर ओरिजिनल वस्तु की भी पहचान होती है। जब तक यह पहचान हमें नहीं होगी, हम फंसते चले जाएंगे। अब फिर एक प्रश्न उठता है, क्या हमारे भीतर क्षमता है कि हम गुरु को पहचान पाए? हम्म? यदि हम गुरु को पहचानने की क्षमता रखते हैं तो फिर तो हम गुरु से बड़े हो जाएंगे। हम्म? जो व्यक्ति ये पहचान लेता है, समझ लेता है कि ये गुरु है अथवा नहीं है, तो इसका मतलब है उसके भीतर इतनी क्वालिटीज पैदा हो जाएंगी सही गलत की पहचान की। क्या किया जाए? गुरु को पहचानना, गुरु को परखना, कौन सा ऐसा कसौटी का पत्थर है जिस पर कस करके हम ये निर्णय ले सके कि ये सही है अथवा नहीं है। और जब तक यह निर्णय ना हो, हम भी वह प्राप्त नहीं कर पाते जो पाना चाहिए।
वास्तविक गुरु की पहचान वो होती है सबसे पहली क्रिया। यदि हम समझने की कोशिश करें, जानने की कोशिश करें, जो व्यक्ति जैसा कहता है क्या उसके आचरण में वैसा है कि नहीं। जो व्यक्ति मुख से जो निकालता है, दुनिया के सामने जो रखता है, स्वयं उसका जीवन वैसा है कि नहीं है। कथनी और करनी जिसकी एक हो जाए, समझना वो बहुत महान व्यक्ति है। दूसरे सेंस में नहीं कह रहे हैं, शराबी व्यक्ति, पापी व्यक्ति भी कथनी करनी एक करके चलता है। हो सकता है जो गलत व्यक्ति है, जो वो कहता है वो करता भी होगा। हम उस क्षेत्र की बात नहीं कर रहे हैं, सत्य के क्षेत्र की हम बात कर रहे हैं। कोई व्यक्ति मान लीजिए सिगरेट पीता है और स्वीकार कर लेता है कि नहीं मैं सिगरेट की पीता हूं, तो इसका अर्थ यह नहीं है कि वो जो कह रहा है हम और कर भी रहा है तो हमारा गुरु हो जाएगा। शराबी है, कहता है कि नहीं मैं शराब पीता हूं। जुआरी है, कह देता होगा मैं जुआ खेलता हूं, मेरी आदत है, क्या करूं। सत्य बोल रहा है और वैसा कर भी रहा है, इसका अर्थ यह नहीं कि उसे लाइसेंस मिल जाता है वो सब करने का। हम किस अपेक्षा से कहने की कोशिश कर रहे हैं उसे समझने की कोशिश करना। कथनी और करनी सही रास्ते की हम बात कर रहे हैं, विपरीत रास्ते की बात नहीं कर रहे हैं। जो सही आचरण है उसकी हम बात कर रहे हैं। आगम में कुछ लिखा गया है गुरु की परिभाषा के स्वरूप में, विषयासा वशाती तो निरारंभो परिग्रह ज्ञान अध्यांत पूरक्तः तपस्वी स प्रशस्यते। पूरी कसौटी आचार्य समंत भद्र स्वामी जी ने हम सबको दे दी है, कसौटी का पत्थर दे दिया है। हम उस पत्थर में कसने की कोशिश करें। कुछ वो कह रहे हैं विषयों की आशाओं से जो ऊपर उठा हुआ है, जो विषयों में डूबा हुआ नहीं है, जो आरंभ और परिग्रह से ऊपर चल करके जीवन को जी रहा है।
चार चीजें जो बताई गई हैं वो निषेधात्मक हैं। इंद्रियों के विषय को सेवन करने वाला वो नहीं होना चाहिए, उसकी आकांक्षा करने वाला नहीं होना चाहिए। आरंभ सारंभ हिंसा सटकाय के जीवों का जहाँ वध होता है, उन क्रियाओं में वो लिप्त होने वाला नहीं होना चाहिए। और मूर्छा से जो रहित होगा, परिग्रह की भावनाओं से रहित होगा। ये जो चार बतलाए गए हैं लक्षण, इनसे ऊपर उठा हुआ होना चाहिए। इतना ही पर्याप्त नहीं है, लेकिन कुछ विधि परक लक्षण भी बताए गए हैं। क्या करने वाला होना चाहिए यह भी देखना है हमें। क्या वो ना करे यह तो समझना है, लेकिन क्या करे यह भी हमें समझना है। ज्ञान और ध्यान में जो लीन रहता हूं। चार बाधक कारण हैं, दो साधक कारण हैं। चार जो है रोड ब्लॉक्स हैं, चार बैरियर्स हैं, और जो सपोर्टिंग हैं दो साधक कारण हैं। यह हम समझ पाएं और ऐसा व्यक्ति हमें सामने मिल जाए जो इन क्रियाओं को कर रहा है और नहीं करने वाली क्रियाओं से ऊपर उठ रहा है। दोनों ही साइमल्टेनियसली चलने वाली एक्टिविटीज हैं। एक को गौण कर दें और दूसरे को स्वीकार लें तो भी सही नहीं। जो ऐसा जीव होता है उसका ऑरा कुछ अलग ही प्रकार का निर्मित हो जाता है। ऐसे व्यक्ति की यदि हम पास में आ जाएं, निकट में आ जाएं, तो हम उनसे प्रभावित हुए बिना नहीं रह पाएंगे। जहां तक प्रभावित होने की बात है, व्यक्ति अपने शब्दों के माध्यम से, वचनों के माध्यम से बोल करके, अच्छे लच्छेदार शब्दों का प्रयोग करके, अच्छे प्रवचन के माध्यम से हमें रिझा सकता है, नहीं रिझा सकता। एक एक्टर होता है, फिल्म एक्टर होता है, कलाकार होता है, उसकी डायलॉग डिलीवरी बड़ी अच्छी होती है। जब वो बोलता है बड़े अच्छे तरीके से बोलता है, सुस्वर नाम कर्म का उदय होता है, उसका कंठ बड़ा अच्छा होता है। कंठ ही अच्छा नहीं होता है, उसकी शैली भी अच्छी होती है। शैली ही अच्छी नहीं होती है, उसका चिंतन भी अच्छा होता है, उसकी समझ भी अच्छी होती है।
यानी जो वो कह रहा है सोच करके, विचार करके, समझ करके, अर्थ सहित, अर्थ गांभीर्य को लिए हुए और अच्छे शब्दों के प्रयोग के माध्यम से और अच्छी शैली के प्रयोग के माध्यम से दुनिया के सामने रख सकता है, रखता है। तो पहला इंप्रेशन बहुत अच्छा क्रिएट हो जाता है उसका, हो जाता है। हर एक व्यक्ति सुनेगा, प्रभावित हो जाएगा। पर जो सुना रहा है क्या वो वैसा है भी कि नहीं, यह देखना भी बहुत जरूरी है। हम यदि यह नहीं देख पा रहे हैं तो भी बड़े भ्रम में हैं। एक छोटी सी घटना सुनाते हैं। राजन का एक पुत्र हुआ, राजकुमार, इकलौता पुत्र था। राजन की हमेशा भावना रहती थी कि मेरा पुत्र संस्कारी हो जाए, अच्छे चरित्र वाला हो, नीति न्याय वाला हो, विद्वान हो और पराक्रमी हो, राज्य को संभालने वाला हो, शत्रुओं से लोहा लेने वाला हो, प्रजा का पालन करने वाला हो, रक्षक हो। ये भावना राजा की बहुत थी, लेकिन पुत्र ठीक उससे विपरीत था। राजा सोचता था धर्म निष्ठा में निष्णात हो, धार्मिक आचरण वाला हो, लेकिन पुत्र उससे विपरीत दिशा में चलने वाला राजकुमार। राजा सोचता था भगवान की भक्ति करे, पूजन करे, लेकिन उसकी, उसकी आसक्ति व्यसनों की थी। व्यसनों में वो आकंठ डूबा हुआ। पिता हमेशा सोच रहा था किसी तरह तो ये सही रास्ते पे आ जाए, लग जाए, लेकिन राजकुमार इसकी संगति इस प्रकार की थी, उस संगति से प्रभावित होकर के अपने कुल के ठीक विपरीत वो चलने लगा। था तो वो छत्री, लेकिन अन्य मित्रों की संगति में आकर के सारे व्यसनों में वो डूब चुका था। और सबसे बड़ा उसका व्यसन था शराब पीने का। राजा बड़ा चिंतित रहता था, आखिर कैसे उसे सुधारा जाए, कैसे उसे सही मार्ग पर लगाया जाए। हाँ, बहुत बड़ा विद्वान ना सही, लेकिन कम से कम इस योग्य तो बना ही लिया जाए किस राज्य को अच्छे से संचालित कर पाए। हमेशा सोच विचार में कई गुरुओं की तलाश में राजन भटकता था, कोई तो ऐसा ऐसा गुरु मिल जाए जो उसे समझा सके, जो उसे पढ़ा सके, सही और गलत क्या होता है इसकी पहचान करा सके, कुल के योग्य उसका आचरण बना सके। कई गुरुओं के द्वार उसने खटखटाए, कई आश्रम गया, आश्रम में भेजा भी गया राजकुमार को, लेकिन ज्यादा अंतर नहीं आया।
कुछ दिन तक ठीक रहता है, लेकिन जैसे ही आश्रम से लौट करके आता, पुनः उन्हीं व्यसनों में वह डूबने लगता। राजन बड़ा परेशान, बड़ा चिंतित, आखिर कैसा किया जाए, क्या किया जाए। उसने पूरे राज्य में हर जगह घोषणा करवा दी। बोले, जो मेरे पुत्र को, राजकुमार को ठीक कर देगा, उसे व्यसनों से बचा लेगा, सही रास्ते पर लगा देगा, मैं उसे आधा राज्य दे दूंगा। इतनी बड़ी घोषणा उसने करा दी कि राजन था बड़ा निष्ठावान, बड़ा नीतिवान, ज्ञानवान, विद्वान था, चारित्रवान, सब तरीके से वो प्रजा का संचालन, प्रजा का पालन बड़े अच्छे से कर रहा था। उसका एक ही विषय, एक ही चिंतन, किसी तरह तो ठीक हो जाए, लेकिन कोई रिजल्ट सही निकल करके नहीं आ रहा। खूब पुरुषार्थ, खूब मेहनत कर रहा था, ज्योतिषियों के चक्कर लगा रहा था, पंडितों के चक्कर लगा रहा था, मंत्री से पूछवा रहा था, आखिर कोई तो होगा इस राज्य में ऐसा व्यक्ति जो मेरे पुत्र को सुधार दे। लेकिन सफलता राजन को नहीं मिल रही थी। समय बीतता चला गया, बीतता चला गया। राजन के हाथ में एक पुस्तक लगती है, बहुत अच्छी पुस्तक है। राजन जब उसे पढ़ता है वो अचंभित हो जाता है। राजकुमार के लिए वह पुस्तक देता है, बोले हो सकता है इसे पढ़ करके शायद ये सुधर जाए। और बड़ा आश्चर्य घटता है, जो काम है अन्य लोग नहीं कर पा रहे थे, अन्य व्यक्ति नहीं कर पा रहे थे, मंत्री आदि नहीं कर पा रहे थे, वो कार्य उस पुस्तक ने कर दिया। राजकुमार ने उस पुस्तक को पढ़ा और पढ़ करके इतना डूबने लगा कि पुस्तक इस तरीके से लिखी गई थी और जो विषय था, जीवन व्यवस्थित कैसा बनाया जाए, व्यसनों से अपने आप को कैसे बचाया जाए, सही चरित्र कैसे निर्माण किया जाए, व्यसनों के क्या दुष्प्रभाव होते हैं जीवन में, ये सारी चीजें उसमें लिखी गई थी, बताई गई थी। राजकुमार उस पुस्तक को पढ़ करके अचंभित रह गया और इतना असर उस पुस्तक का उसके ऊपर हुआ कि वो धीरे धीरे बदलने लगा। एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार उसने उस पुस्तक को पढ़ा और पढ़ करके जो इसकी गलतियां थी, कमियां थी, जो व्यसनों में जो डूबा हुआ था, अब वो व्यसनों से ऊपर उठने लगा। राजा को बड़ी प्रसन्नता हुई, चलो कुछ तो काम आया।
अन्य गुरु नहीं कर पाए, अन्य व्यक्ति नहीं कर पाए, राजा के मंत्री नहीं कर पाए, इस पुस्तक ने वो चमत्कार कर दिया। जब राजकुमार सुधर गया पूरा, राजकुमार के मन में एक जिज्ञासा पैदा हुई, अब मुझे उस व्यक्ति की खोज करना है जिस व्यक्ति ने इस पुस्तक को लिखा है। लेखक को खोजना है। बड़ा उपकार है उस लेखक का मेरे जीवन में। उपकारी को तो हर कोई याद करता ही है, पर करना भी चाहिए। अरे जिसने इतना बड़ा कार्य उसके जीवन में कर दिया तो उसे तो याद करना ही चाहिए। पता लगाते लगाते कि आखिर इनके राइटर कौन है, लेखक कौन है। उस राज्य में था नहीं वो लेखक, दूसरे राज्य का था। घूमते घूमते ढूंढते ढूंढते उस स्थान तक वो पहुंच जाता है जिस पता, जिस पुस्तक में जो पता लिखा था उस स्थान तक पहुंच जाता है। पहुंचते पहुंचते जो वक्त था रात्रि का वक्त हो जाता है। और जिस राज्य में पहुंचा था, राज्य क्या था, वहां राज्य समाप्त हो गया था। जहां वो रहता था नगर का वो अंतिम छोर था।
इस कार्यक्रम के प्रसारण पुण्यार्जक हैं श्री आर पी जैन, श्रीमती ममता जैन, श्री प्रशांत जैन, श्रीमती दिव्या जैन, पुत्र भरत जैन, श्रीमती सौम्या एवं पारस जैन।